नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे kotak mahindra bank के stock के बारे में। इस वीडियो के अंदर हम kotak mahindra bank के stock के जो चार्ट है उसकी एनालिसिस करने की कोशिश करेंगे कि इस stock का चार्ट हमें क्या कहता है। दोस्तों जिस दिन हम ये वीडियो बना रहे हैं उस दिन अगर हम इसके stock के भाव की बात करें तो 1788 रुपये इसका stock का भाव है। दोस्तों डिस्क्लेमर है, ये वीडियो सिर्फ एक एजुकेशन के मकसद से बनाया जा रहा है, खरीदारी बिकवाली करने की कोई राय नहीं है। जो भी कुछ आपको इसके अंदर करना है अपने वित्तीय सलाहकार की राय जरूर लेके करें। तो चलिए दोस्तों सीधा चलते हैं kotak mahindra के चार्ट पे और देखते हैं कि कैसा हमें इसका चार्ट लग रहा है। तो देखिए दोस्तों, ये हमारे पास में kotak mahindra bank का एक वीकली चार्ट है और देखिए इस वीकली चार्ट में आपको स्पष्ट तौर पे नजर आ रहा है कि हमारा kotak mahindra bank का stock एक अप ट्रेंड के अंदर चल रहा है और एक हायर हाई व हायर लो बनाते हुए चल रहा है। अगर दोस्तों आप ऐसे stock मार्केट के वीडियोस देखना चाहते हैं तो जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और फ्री टेलीग्राम चैनल का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां जाके आप ज्वाइन हो सकते हैं हमारे चैनल के साथ में, क्योंकि हम उस पर बहुत सारे चार्ट पैटर्न अपडेट करते रहते हैं। और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना। अब देखिए दोस्तों बात करें हम इस समय, तो इस समय देखें हमारा stock, अगर आप देखिए वीकली चार्ट पे देखें तो यहाँ पे एक डबल टॉप पैटर्न इसके अंदर बनता हुआ हमें नजर आ रहा है। कोविड के दौरान ये 1000 रुपए का लो रहा, यहाँ पे देखें तो ये हमारा इसके अंदर पहला टॉप बना, इसके बाद stock दोबारा नीचे आया, इस तरह से दूसरा टॉप बना हमारा और यहाँ पे आके डबल टॉप पैटर्न बन चुका है। लेकिन देखिए डबल टॉप पैटर्न का अभी कंफर्मेशन नहीं हुआ है और यहाँ पे जो नेकलाइन निकल के आ रही है इसकी, वो लगभग आप 1700 रुपए के आसपास इस नेकलाइन को समझ सकते हैं। तो इस तरह से चार्ट नहीं हुआ है। अब बात करें यहाँ पे जो नेकलाइन निकल के आ रही है ये हमारी एक सपोर्ट के पास में निकल के आ रही है और इसका जो रिसेंटली हमारा सपोर्ट का लेवल है वो लगभग 1700 रुपए के पास में ये वाला लेवल। और यहीं पे देखें तो stock हमारा जहां पे डबल टॉप बनाने के बाद पहला टॉप बनाने के बाद गिरा, तो यहीं पे इसने सपोर्ट लेके वापस ऊपर की तरफ गया और देखिए दोबारा सेकंड टॉप बनाने के बाद जब stock नीचे आ रहा है तो ठीक यहीं पे ही दोबारा ये हमारा इसके अंदर बॉटम बनता हुआ नजर आ रहा है। और अगर हम देखिए कैंडल की बात करें इसके अंदर, तो यहाँ पे इसने एक बुलिश स्पिनिंग बॉटम कैंडल यहाँ पे इसने बना दिए। अब जब तक हमारा इस बुलिश स्पिनिंग बॉटम कैंडल का लो के नीचे stock तब तक नहीं चला जाता। और देखिए यहीं पे ही हमारा इस डबल टॉप पैटर्न का नेकलाइन है। तो दोस्तों ये लेवल हमारा kotak mahindra bank के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण लेवल है। लगभग आप 1600-1700 रुपये, इसमें 50 रुपये ऊपर नीचे की गुंजाइश आप रख सकते हैं। तो जब तक ये लेवल ब्रेक नहीं होता तब तक देखिए आपको चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है kotak mahindra bank में। साथ में दोस्तों हम अभी आगे एनालिसिस और करेंगे और मेरे हिसाब से मुझे ऐसा लग रहा है कि kotak mahindra bank के अंदर ये जो लेवल है ये ब्रेक होना थोड़ा मुश्किल लगता है। साथ में देखिए दोस्तों आपको kotak mahindra bank के चार्ट के अंदर एक जबरदस्त एनालिसिस करके मैं आपको बताऊं। पिछले 12 से 13 साल के अंदर एक मूविंग एवरेज है जिसका kotak mahindra bank का stock जब भी उस मूविंग एवरेज के पास में आता है, stock ठीक वहीं से ही सपोर्ट लेके वापस ऊपर की तरफ चला जाता है। तो आप वीडियो के अंत तक जरूर बने रहने की कोशिश करें ताकि आपको ये एनालिसिस समझ में आ सके। अब चलिए दोस्तों देखते हैं कि इसके अंदर किस तरह से ट्रेंड लाइन बन रही है। ठीक है, तो देखिए दोस्तों, आपको ग्रीन कलर की एक ट्रेंड लाइन नजर आ रही है हमारे kotak mahindra bank के चार्ट के अंदर, और पिछले लगभग 7-8 साल से हमारा kotak mahindra bank का stock इसी ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस लेते हुए चल रहा है। अब जरा आप चार्ट के ऊपर नजर डालें तो देखिए एक रेजिस्टेंस सॉरी सपोर्ट ये रहा हमारे पास में, एक सपोर्ट, तीसरी टाइम सपोर्ट लिया और इसने ये चौथे टाइम पे सपोर्ट लिया है। ठीक है, अब यहां से पांचवी बार जाके इसने इस सपोर्ट को ब्रेक कर दिया, तो अब इसके लिए ये रेजिस्टेंस का काम कर रहा है और आप देख सकते हैं ये रेजिस्टेंस रहा, इसके बाद ये रेजिस्टेंस रहा, और ठीक अभी जो stock ने एक डबल टॉप पैटर्न बनाया था वो भी हमारा इसी ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस लेके stock नीचे की तरफ गिर रहा है। तो इस तरह से ये जो ग्रीन कलर की ट्रेंड लाइन है ये इसके लिए बहुत महत्वपूर्ण ट्रेंड लाइन है। आप देख सकते हैं कि कितनी बार इसने यहाँ पे रेजिस्टेंस सपोर्ट लिया है और अब ये रेजिस्टेंस ले रहा है। इस ट्रेंड लाइन का आपको अगला फायदा क्या हो सकता है दोस्तों कि stock अगर हमारा यहाँ से वापस ऊपर की तरफ आता है तो आप निश्चित तौर पे इसी ट्रेंड लाइन को अगला टारगेट लेके आप यहाँ पे कुछ इस तरह से टारगेट लेके चल सकते हैं kotak mahindra bank में कि जब भी stock इस ट्रेंड लाइन के पास में आएगा तो यहाँ से रेजिस्टेंस लेके जरूर गिरता है। अब दोस्तों आप देख सकते हैं इस चार्ट के अंदर हमने एक ट्रेंड लाइन और बना दी है जो आपको एक ब्लू कलर की नजर आ रही है। तो जो ग्रीन कलर की जो ट्रेंड लाइन बनाई थी तो ये हमारा क्या एक रेजिस्टेंस लेते हुए चल रही थी, साथ में जो ब्लू कलर की बनाई है ये हमारा kotak mahindra bank का एक सपोर्ट लेते हुए चल रही है। जरा चार्ट के अंदर ध्यान दीजिए आप, ये हमारा सपोर्ट रहा, इसके बाद देखिए दो बार हमारा यहीं पे सपोर्ट लिया है। अब जैसे ये सपोर्ट ब्रेक होगा तो क्या करेगा, रेजिस्टेंस का काम करेगा ना। तो आप देख सकते हैं लगातार 3 से 4 बार ये रेजिस्टेंस लिया, इसके बाद ये रेजिस्टेंस लिया, और जैसे ये रेजिस्टेंस ब्रेक हुआ stock हमारा बहुत तेजी से ऊपर की तरफ आया है। इसके बाद देखिए दोस्तों दोबारा stock हमारा इस ग्रीन ट्रेंड लाइन से नीचे गिरा, और मैंने भी आपको वीडियो के मध्य में ये बताया था कि जहां तक मुझे लगता है कि ये जो सपोर्ट का लेवल है 1700 के आसपास का, ये लेवल ब्रेक होना मुश्किल है। वो क्यों मुश्किल है, वो इसी ट्रेंड लाइन को देख के मैंने आपके लिए कहा था। देखिए यहाँ पे हमारा रेजिस्टेंस लिया, अब मैं दोस्तों निश्चित तौर पे कह सकता हूं कि stock हमारा इसी जगह पे सपोर्ट लेगा, और आप देख सकते हैं स्पिनिंग बॉटम कैंडल है, लगभग यहीं से ही वापस बाउंस बैक हुई है।
अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, एक कुछ हर्डल बनता हुआ हमें इसके अंदर नजर आ रहा है। तो इस तरह से हमारा सपोर्ट का एरिया हो गया, साथ में ये जो एक मजबूत स्ट्रॉन्ग ट्रेंड लाइन थी वो भी हमारी यहीं पे आ चुकी है। तो लगभग आप 1650 से 1700 का लेवल kotak mahindra bank के लिए एक हर्डल बनेगा और बहुत ही मजबूत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का लेवल निकल के आएगा, जिसका टूटना थोड़ा मुश्किल लगता है। साथ में दोस्तों अगर ये लेवल ब्रेक हो जाता है, ठीक है, तो stock हमारा कहां तक आ सकता है तो उसके बारे में अभी हम बात करेंगे। और नहीं तो दोस्तों क्या होगा, यहीं से stock वापस बाउंस बैक होगा kotak mahindra bank का, और आपका टारगेट इसके अंदर क्या हो सकता है, ये वाली ट्रेंड लाइन का आप इसके अंदर टारगेट लेके चल सकते हैं, ठीक है। या फिर एक बार stock हमारा दोबारा गिरेगा, इस ट्रेंड लाइन सपोर्ट के पास आ सकता है, यहाँ पे सपोर्ट लेगा, उसके बाद एक बार फिर से इसके अंदर तेजी आ सकती है। इसलिए 1650 का लेवल बहुत महत्वपूर्ण लेवल है, इसका आप ध्यान रखिए। तो चलिए दोस्तों अब मूविंग एवरेज पे चलते हैं, जिस मूविंग एवरेज के बारे में मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपसे बात करी थी। तो देखिए दोस्तों, चार्ट के अंदर आपको एक येलो कलर की लाइन नजर आ रही है। ये जो लाइन है ना, ये हमारी पिछले 200 दिन का मूविंग एवरेज है। हमने चार्ट को डेली चार्ट कर दिया है, ठीक है। और डेली चार्ट के अंदर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये जो मूविंग एवरेज है ये 200 दिन का मूविंग एवरेज है, और 200 दिन का मूविंग एवरेज भी एक बहुत अच्छा सपोर्ट का काम करता है। तो आप देख सकते हैं कि stock यहीं पे ही ये दो बार सपोर्ट ले चुका है हमारे 200 दिन के मूविंग एवरेज का। साथ में एक महत्वपूर्ण मूविंग एवरेज है वो वीकली चार्ट पे, वो होता है 50 का। तो ठीक यहीं पे जहाँ पे हमारा 200 दिन का मूविंग एवरेज आया है, वहीं पे हमारा वीकली पे 50 वीक का मूविंग एवरेज भी एक साथ आया है। तो दोस्तों जिस मूविंग एवरेज के बारे में मैं आपको बात कर रहा था कि पिछले 10 से 12 साल के अंदर हमारा kotak mahindra bank का stock उस मूविंग एवरेज को बहुत अच्छी तरह से फॉलो करता है, वो है हमारा 100 वीक का मूविंग एवरेज। अब देखिए चार्ट के अंदर मैं आपको दिखाऊंगा, यहाँ पे हमारा लगभग 2018 के अंदर stock नीचे गिरा है और ये जो ब्लैक कलर की लाइन है ये हमारा पिछले 200 वीक का, सॉरी 100 वीक का मूविंग एवरेज है और यहीं से ही stock वापस बाउंस बैक हुआ है। अब जरा देखिए कोविड के दौरान stock हमारा इस 100 वीक के मूविंग एवरेज के नीचे गया है, देखिए। लेकिन अगर आप कैंडल पे जरा ध्यान लगाइए, देखिए तो इसका कंफर्मेशन नहीं हुआ है, ठीक है। 100 वीक के नीचे हमारा stock जरूर गया है लेकिन कंफर्मेशन नहीं हुआ है, एक पूरी कैंडल इसके नीचे क्लोज नहीं हुई है और उसका अगर हुई भी है तो उसका लो नहीं कटा है, ठीक है। ये हमारा लो था, जब तक ये लो नहीं कटता ये वाले लो, तब तक हम मानते कि हाँ ये हमारा वैलिड हो चुका है। अब अगर यहाँ पे ये लेवल ब्रेक होता है तो ठीक इसी मूविंग एवरेज का आपको इंतजार करना चाहिए। अब चलिए और देखते हैं हम चार्ट के अंदर।
देखिए दोस्तों एक यहाँ पे नजर आ रहा है आपको 2016 के अंदर, ठीक है, ये 200 दिन के सॉरी 100 डेज के मूविंग एवरेज से वीकली पे वापस गया है। इसके बाद देखें तो 2016 के अंदर यहीं पे वापस आया है, ठीक है। आप देखते जाइए कितनी बार इसी मूविंग एवरेज का हमारा सपोर्ट लेते हुए चल रहा है, ठीक है। फिर से हमें देखिए दो बार मिला है और ये हमारे पास में है 2014 के अंदर ये सपोर्ट लिया, इसके बाद 2013 के अंदर देखिए फिर से सपोर्ट लिया है और फिर से आ चुके हैं हम 2011 के अंदर, ये सपोर्ट रहा, ये सपोर्ट रहा, ये सपोर्ट रहा। देखिए यहाँ इसके नीचे एक कैंडल गई है लेकिन कंफर्मेशन नहीं हुआ है, ये सपोर्ट रहा हमारा, ठीक है। आप देख सकते हैं कि 100 वीक का मूविंग एवरेज kotak mahindra bank के लिए कितना महत्वपूर्ण है और ये 2009 के अंदर ये हमारा सपोर्ट रहा। तो इस तरह से 2009 के बाद में 100 वीक का मूविंग एवरेज इसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण मूविंग एवरेज है। और आपने चार्ट में खुद ने देखा होगा कि मैंने कितनी बार आपको सपोर्ट के लेवल इस चार्ट के अंदर अभी दिखाए हैं, आप देख लीजिए 2009 के बाद में। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों kotak mahindra bank के बारे में जो हमने एनालिसिस करने की कोशिश करी है आपको जरूर पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, share करें और ऐसे ही एनालिसिस देखने के लिए जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी आप सभी का हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।